हम बनाने जा रहे हैं पूरी, पूरी को बनाने के लिए हम इसमें कुछ आटा लेंगे, इसको मैदे से भी आप बना सकते हैं, और आटे से भी बना सकते हैं, यहाँ पर मैं इतनी सी ही आटा ले रही हूँ, और इसमें थोड़ा सा नमक हम डालेंगे, मैं इतना सा ही नमक ले र ज़बा सकते हैं नगता हम ब्रपतका तलम तोला हुए घृफ करल नहीं है दाल सकते ह। जिनको अजवाहिन पसंद नहीं है और इसमें मैं हलका सा तेल डालते हूँ करीब देड़ चमच तेल इसमें में डालते हूँ अब इस सब को हम अच्छी तरह से मिला देंगे हातों से अब इसको हम पानी से थोड़ा पानी डालकर इसको गून लेंगे आप चाहे तो दूद से भी इसको गून सकते हैं मैंने थोड़ा सा पानी दिया है पहले इसको मिलाएंगे फिर इसके बाद फिर से थोड़ा सा देंगे और इसको एक नरम गून बना देंगे फिर इसके पेड़े बनाकर इसको अच्छे से बेल के पूरी बनाएंगे यह देखे धीरे धीरे जूड़ने लगा है अब हम इसको अच्छी तरह से इसी तरह से मसल मसल के बना देंगे देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से एक नरम कोन बना दिया है यह बहुत ही नरम बना हुआ है अब इसके छोटे छोटे पेड़े बना देते हैं इसको पहले अच्छी तरह से इसे लंबा कर लेंगे और एक समान पेड़े बना लेंगे कि यहां पर मेंने इसको लंबा कर दिया है अब में इनके पेड़े कर देटी है सारे पेड़े बना दिये हैं मैंने इतनी छोटे छोटे पेड़े बनाया हैं अब इसको आठा ना लेकर तेल से ही हमें इसको बेलना है तेल से बेलने से इसको जब हम तलेंगे तब इसमें कुछ भी किट्टू तेल में नहीं जाएंगा तो इसको हलका सा तेल ये से लगा देंगे और थोड़ा सा बेलन में भी लगा देंगे ताकि ये इस पर चिपकेना और फिर इसको हलके हातों से बेल लेंगे इसको जब बेलेंगे तो रोटी की तरह एकदम पतला नहीं बेलेंगे इसमें हलका सा इस तरह से हलका सा मोटा पन रहने के लिए देंगे अगर ज्यादा पतला होगा तो यह पापड की तरह बन जाएगा तो इस तरह से हम सारे पूरिया बेल देंगे अपनी तो मैं हलका सा तेल एसे लगा लगा कर सारे पूरियां बेल देती हूँ तो इस तरह से मैं सारे पूरियां बेल देती हूँ देख सकते हैं मैंने सारे पूरियां बेल लिये है और यहां पर मैंने तेल भी चड़ा दिया हे गरम होने के लिए अब यह गर्म भी हो हम पूरिया ऐक भरींप से टाल के अगर यह भूले तो फिर अच्छे से ठूल ग्रूमु हो में देखिए हैं से इसको उपर से दवा लेंगे ताकि यह अच्छे से खूल जाए कि यह एक तरब से हो गया है अब मैंने उल्टा कर दिया है अब इसे दूसरी तरब से भी होने देते हैं यह देखिए यह फूल के बन चुका है अब हम अपना दूसरा वाला भी इसमें छोड़ें इस तरह से हम एक-एक करके फ्राइ कर लिए यह जब दोनर तरब से हलके भूरे रंग हो जाए तब इसको निकालएगा उससे पहले निकालेंगे तो यह कच्छा रहेगा और कुछ लेर के बार रचना भी हो जाएगा तो इसको जब एक तरब से भूरा हो जाए तो फिर दूसरी तरफ इसको थिकनेस देंगे अगर रोटी की तरह एकदम पतला कर देंगे तो यह फूलेगा नहीं जैसे हमारे पूरियां फूल रहे हैं सारे पूरियां तल लिए हैं आप देखिए सारे पूरियां फूले हुए हैं यह देखिए इसको अगर देल से अच्छे से खास्ता देकर एसे बनाएंगे तो ये सारे फुले हुए बनेंगे अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर